झात्रों आज हम कफ्षा ग्यार्मी में राजनीति विग्ञानों विश unreal मेंध्याय पांश विधाई्का के वारे में अध्यान तरेंगे सरकार का यह एक अंग है तारपालिका विधाईका और य्याय पालिका तो इस जो विधाईका है यह वास्ता हमें जन्ता जन्ता के द्वारा चुने गए प्रतिनिदी इसमें राते हैं जन्ता के द्वारा प्रत्यक्ष चुनाओ के द्वारा चुने जाते हैं कि यह जो इसमें इसका क्याम हैं जो कानून गया تंबरता कैं बनाती है तो इसी प्रकार हम देखते हैं कि एक राश्टी इस्तर पर वे ए उतना इस त्वारा पार होती है और राज्जी इस्तर पर वी बिधाईका होती है तो हमें संसत की आवश्यक्त क्यों होती है क्योंकि संसत का काम है विदी निर्मान कानून को बनाना कारफालिक का पर भी नियंत्रन करती है उनको सीमित करती है और जनता या जनता या कोई भी जो रास्ती विशह है उस पर भी नियंत्रन करती है तो इस प्रकार क्योंकि बड़े बड़े रास्ट होते हैं इसे संसत में हमें दो सतनों के आविशक तक होगी क्योंकि यदि बड़े रास्ट हैं बड़े रास्ट हैं तो सभी में सभी छेत्रों को देश के सभी छेत्रों को प्रतिनिधित्व मिल सके वहां से प्रतिनिधी देश कहें अजी मालो हम एक सदन होगे तो प्रतिनिधी काम आएंगे और दो सदन होगे तो प्रतिनिधी ज्यादा आएंगे और मालो संसत का कोई भी निर्णा है संसत का संसत में जो निर्णा लिये जाते हैं तो यदि दो सदन होते हैं तो उस पर फिर से पुनय क्या हो जाता है पुनर विचार हो जाता है इसलिए हमें संसत में दो सदनों की क्या होती है आवश्यक्ता होती है इस प्रकार हम देखते हैं कि रास्टी इस्तर पर भी जो कि रास्टी इस्तर पर जो होती है विधाई का उसको हम कहते हैं संसत संसत के यह दो सदन होते हैं राज सभा जिसको हम उच्छ सदन भी कहें सकते हैं और दूसरा होता है लोक सभा जिसको हम निम्न सदन कहते हैं यह है निम्न सदन और जो राज इस तर पर होता है कि विधाई का होती है उसको हम तास्टी इस तर पर संसत बोलते हैं इसको हम विधान मंडल कहते हैं इसके भी दो भाग होते हैं दो सदन हो सकते कहीं कहीं हैं और कहीं कहीं नहीं है इसका एक सदन होता है विधान सभा और दूसरा होता है विधान परिश्यत राजिस्तर पर तो हमारे भारत देश में दौनो सदन है लेकिन राजिस्तर पर जो विधान मंडल है उसमें दो सदन सभी जगए सभी राजियों में नहीं है केवल जब यदि दोनों सदन होते हैं तो हम इसको बोलते हैं द्वी सदनात्मक और जब एक होता है तो उसको बोलते हैं एक सदनात्मक तो जो द्वी सदनात्मक है हमारे भारत देश में सात राजियों में कैसी बवस्ता है द्वी सदनात्मक यह सात राजियों के नाम मैं वता देती हूं जैसे आंधर प्रदेश बिहार महरास्ट करनाटक जम्मू कश्मीर ते लांगना ते लांगना और एक उत्तर प्रदेश यह साथ राजियों में द्वी सदनात्मक ववस्ता है मतला विधान सवर भी है और विधान परिशद है और बाकी राजियों में एक सदनात्मक ववस्ता पाई जाती है तो यह अपने मतलब उस छेत्र में उस राज्य पर निर्वध करता है, कि वो एक सदनात्मक ववस्ता चाहता है या दुई सदनात्मक ववस्ता चाहता है. अब हम पढ़ेंगे राज्ष्टे के साथा के बारे में. जो राज्यसाबा के सदस्त हैं इनका अप्रत्यक्ष विजी से चुनाओ होता है यह जो हमारे विधायक हैं यह सब इसका एक निर्वाचक मंडल होता है राज्य के विधायकों का एक निर्वाचक मंडल होता है उसके द्वारा राज्यसाबा के सदस्तियों का चुनाओ किया जाता है यह जो राज्यसाबा के सदस्त हैं यह च्छे वर्ष के लिए चुने जाते हैं कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं छे वर्ष के लिए और इनको यह इसके प्रतिक हर दो साल में हर दो बर्ष में एक तिहाई सदस्त अपना कारकाल पूरा करते हैं अच्छा राज्यसाबा के जो सदस्त हैं कि मतलब उस पूरे कभी भी राज्यसाबा भंग नहीं होती है राज्यसाबा को हम इस्थाई इस्थाई सदन भी कहते हैं क्योंकि हर दो वर्ष में एक वाटे तीन सदस्त क्या करते हैं अपना कारकाल पूरा करते हैं फिर से उनके चुनाव हो जाते हैं और राज्यसाबा में कुछ सदस्त राष्ट पती द्वारा मनोनीत किये जाते हैं बारा सदस्त कि रास्ट पती द्वारा बारा सदस्त मनोनीद करते हैं तला विज्ञान साहित के छेत्र में तो यह इस प्रकार राज्यसभा के बारे में हो गया और राज्यसभा में क्या होता है कि हर छेत्र से प्रती निधी चुने जाते हैं वह वहां की जनसंख्या राज्य की जनसंख्या के आधार पर मालो भारत में जो ज्यादा जनसंख्या वाला छेत्र है वहां से प्रती निधी की संख्या ज्यादा होगी और जो कम जनसंख्या वाला छेत्र है वहां प्रती निधी की संख्या क्या होगी कम होगी तो जनसंख्या की आधार पर वहां पर प्रती निधी चुनके आते हैं लेकिन अमेरिका में जो राज्य सबाय है उसको हम सीनेट कहते हैं वहां पर हर छेत्र से प्रती निधियों की संख्या बराबर होती है वहां जनसंख पर नहीं चुना जाता है कि अधिन यदि हम भारत में ऐसा करें तो सिंप में ज न संख्या बहुत कम है जञनता बराबर से चुने गए प्रतिनिधी और उत्तर प्रदेश की जन संख्या बहुत अधिक है वह जाबर होगी तो यह उचित नहीं होगा इसलिए भारत में जन संक्या के आधार प्रतिनीदी चुने जाते हैं जन संक्या में तो एक प्रतिनीदी चुन सब्सक्राइब है उत्तर्प्रदेश में उसते पांच गुनी जन संख्षा है तो वह ढesan संख्या के आदार पर पांच प्रतिनिधियों को चुना जाता है अब हम पढ़ेंगे लोकसभा के बारे में लोकसभा में जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं वो जनता के द्वारा प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष चुना होता है और जो चुने जाते हैं वो पांच भर्ष के लिए चुने जाते हैं और यदि बीच में कोई भी सदस्त के द्वारा कुछ भी बीच में आविस्वास प्रस्ताव या कोई गलत कार होता है तो पूरी लोकसभा एक सांथ भंग हो जाती हैं और इससे लोकसभा के जो सदस्त्त हैं कहलाते हैं और इन जो बहुमत इसमें जो बहुमत दल द्वारा ही इसमें प्रधान मंत्री का चुनाव होता है और यह जो लोकसभा चुनाव में जो जनता द्वारा चुने जाते हैं वो उनका चुने का जो है नियम है उसमें हम सार्व भंग वयस्क मताधिकार पद्दति का उप्योग करते हैं सार्व भंग जो सब भारत वर्ष में इसकी आयू इसके आइव अठारा वर्ष है तो यह पांच वर्ष के लिए चुने जाते हैं लेकिन कभी-कभी ये पाँच वर्स से पहले भी हम इनको भांग कर सकते हैं कभी-कभी हमेशा नहीं कभी-कभी कई बार हमारे भारत देश में ये तो पाँच वर्स से पहले भंग हो जाती है कभी-कभी अब जो संसद है राज्यसवा और लोक्सवा सभी के कार वैसे मिलते जुलते हुए हैं तो बिधाई काम बिधाई मतलब कानून को बनाना दोनों का काम है राज्यसवा लोक्सवा में विधेयक पारित होता है और यदि राष्टपति इसको सुविक्रति दे देते हैं तो वो कानून बन जाते हैं और जो विधाई का है वो कारपालिका पर भी नियंत्रन करती हैं तो ऐसा कहते हैं कि विधाई कानून बनाते हैं लेकिन इनको भी मंत्री मंडल का यह है मंत्री मंडल के अनुसार इनको काम करना पड़ता है हमेशा नहीं अधिकतर मंत्री मंडली को कारपालिका है अधिकतर यही क्या करते हैं इनके द्वारा ही विधेयक संसद में प्रस्तुत किये जाते हैं कोई सामान ने विधेयक भी दे सकता है वित्तियकार वित्तियकार देश में बड़े-बड़े कार होते हैं तो इसमें हमें धन की आवश्यक्ता होती है तो धन कहां से आना है आपने देखा होगा कि कर द्वारा जो धन आता है कर द्वारा धन भी मिलता है तो उस पर कितना कर लगाना है और उसका क्या कार है तो यह एक के बाद में उनका एक है बजट प्रस्तुत किया जाता है वित्तियक वर्ष में और और ऑडिटर द्वारा भी इनके धन खर्च पर निरिक्षन किया जाता है प्रतिय प्रतिनिधित्व यह अलग अलग छेत्र से आते हैं और अपने अपने छेत्र का क्या करते हैं प्रतिनिधित्व करते हैं तो इस सारी अपने छेत्र की समस्याओं को वहां संसद में प्रदर्शित करते हैं और उनके बारे में विचार करते हैं और सबसे अच्छा है कि जो है वह बहस का मंच होता है बहस मतलब सभी को अपने विचारों कि अभी को अपने विचारों की अभी व्यत्ती की स्वतंत्रता होती है संभीधानिक कार मतलब ये संभीधान में विशेश बहुमत द्वारा संसोधन भी कर अपने हैं संसोधन करना इसके लिए राज्यसभा और लोगसभा दोनों में विशेश बहुमत होना चाहिए निर्वाचन संभंधिकार ये रास्ट पती का उपरास्ट पती का का चुनाओ भी करते हैं और नियाईक कार नियाईक कार में ये जो नियाला है उसकी मदद करते हैं कोई भी रास्ट पती पर कोई अवियोग लग गया या उपरास्ट पती पर या कोई नियाएधीश है जो नियाएधीश होते हैं उनको हटाना है तो ये नियाला को इन सब कारियों में मदद करते हैं तो इस प्रकार ये संसत के क्या है कार हैं